हर साल की तरह इस साल भी चौदह जनवरी को मकर संक्रांति का पर्व धूमधाम से मनाया जाएगा। ये पर्व हिंदू धर्म में विशेष महत्व रखता है। मौसम में परिवर्तन और नए फल के आगमन के स्वागत में इस पर्व को मनाया जाता है। मकर संक्रांति के दिन को दान पुण्य का दिन माना जाता है। इस दिन दान करने से काफ़ी ज़्यादा लाभ मिलता है। इसके अलावा मकर संक्रांति वाले दिन सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं। सूर्य जब किसी कुंडली में मजबूत स्थिति में होते हैं तब व्यक्ति की नेतृत्व क्षमता, मान प्रतिष्ठा और समृद्धि में वृद्धि करते हैं। मकर संक्रांति पर मकर राशि में जब सूर्य प्रवेश करेंगे तो कुछ राशियों को सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। मेष राशि की बात की जाए तो मकर संक्रांति पर सूर्यदेव का गोचर मेष राशि के दशम भाव में होगा। ये स्थान कुंडली में करियर और प्रगति से संबंधित है। ऐसे में इस राशि के जातकों को अब करियर में कड़ी मेहनत का फल मिलेगा। लेकिन ऐसे में बस आपको ये करना होगा कि आप सूर्य के शुभ फल प्राप्त करने के लिए सिर को ढक कर रखें। साथ ही आप काले और नीले रंग के कपड़े पहनने से बचें। वृषभ राशि के जातकों के नौवां स्थान भाग्य का स्थान है। ऐसे में सूर्य का गोचर भाग्य में वृद्धि करेगा। इस दौरान जातक अपने कार्य में जितनी वृद्धि करेंगे उतनी सफलता मिलेगी। इसके अलावा धार्मिक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। इसके लिए आप घर में पीतल के बर्तनों का प्रयोग करें। साथ ही प्रतिदिन सूर्यदेव को प्रणाम करें। मिथुन राशि की बात की जाए तो इस राशि के आठवें भाव में सूर्यदेव गोचर करेंगे। इस स्थान का संबंध उम्र से होता है। ऐसे में सूर्य के गोचर से जीवन में वृद्धि होगी, साथ ही स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। गाय की सेवा आपको करनी चाहिए। कर्क राशि में सूर्यदेव सप्तम भाव में गोचर करेंगे। ये स्थान जीवन साथी का होता है। इस दौरान सूर्य के गोचर से जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होंगे, साथ ही दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। शुभ फल प्राप्त करने के लिए किसी गरीब को भोजन कराना चाहिए। सिंह राशि के लिए ये गोचर लाभकारी सिद्ध हो सकता है। यदि सिंह राशि के जो जातक सरकारी नौकरी से जुड़े हैं उन्हें अपार सफलता मिलेगी। इसके अलावा कुछ जातकों की आर्थिक स्थिति में काफी सुधार आएगा। साथ ही मनोकामना जल्द ही पूरी होने की संभावना है। जो रुका हुआ धन है वो जल्द वापस आएगा। मकर राशि के जातकों की बात करें तो सूर्य ग्रह राशि में प्रवेश कर रहे हैं, जो आपको सभी तरह के कार्यों में प्रसिद्धि दिला सकते हैं। यदि इस राशि के जातकों की सरकारी नौकरी है तो आपको पदोन्नति और भी ज्यादा होने की संभावना है। साथ ही कार्य क्षेत्र में आपको एक नई ऊंचाइयां मिलेंगी। मकर संक्रांति के दौरान सूर्य और शनि की युति होगी, जो आपको आर्थिक लाभ भी प्रदान करेगी। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.